अक्सर हम सभी को कुछ अच्छा और कुछ चटपटा खाने का मन करता है कि दिमाग में आता है क्या खाऊं जो बहुत ही टेस्टी लगे। तो बस आज की रेसिपी वैसे ही है कि इसके सामने बाज़ार के सारे नाश्ते फेल हैं और इसे बनाना तो काफ़ी इजी है और इसमें जो भी चीज़ मैं यूज़ करूँगी वो आपके किचन में आसानी से मिल जाएगा। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। आज हम इस रेसिपी को हरे मूंग से बनाएंगे। उसके लिए आधा कप हरा मूंग लेंगे और रात भर भिगो के छोड़ देंगे, या फिर 4 से 5 घंटे के लिए भी मूंग को भिगो के छोड़ सकते हैं। मूंग 5 घंटे में भी अच्छी तरह से भीग जाता है। अब इस मूंग को उबालना है, उसके लिए एक कुकर में सारे मूंग को डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे 2 से 3 कली लहसुन का, साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक, आधा चम्मच कच्चा जीरा। अब इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे, साथ में 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इसमें डालना है आधा कप पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना डालना है कि मूंग अच्छी तरह से डूब जाए। बस अब ढक्कन बंद करके 2 सीटी तक लगा लेंगे। 2 सीटी में अच्छी तरह से ये मूंग उबल जाएगा। अब 2 सीटी हो गया है, 2 सीटी में मूंग अच्छी तरह से उबल जाता है। अब ढक्कन खोल लेते हैं। अब आप देख सकते हैं एकदम ड्राई मूंग है, बिल्कुल भी पानी नहीं है। बस इसी तरह से हमें चाहिए, पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब इस मूंग को एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हमने सारे मूंग को बाउल में निकाल लिया है। बस अब इस तरह से चम्मच से मैश कर लेंगे। एकदम सॉफ्ट रहता है तो आसानी से चम्मच से मैश हो जाता है। अब इसी तरह हम पूरा मैश कर लेंगे। अब ये मूंग पूरा अच्छे से मैश हो गया। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, साथ में ही तीखा के लिए डाल देंगे एक कटी हुई हरी मिर्ची। तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इस हरे मूंग की जगह पीला वाला भी मूंग ले सकते हैं, बिना छिलका वाला, या फिर टुकड़ा वाला जो छिलका वाला आता है वो भी ले सकते हैं। जो है आपके पास वो ले लें। अब ये मूंग पूरा मैश हो गया। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। अब लेना है एक कढ़ाई और इस कढ़ाई में 1 कप पानी डालेंगे और पानी को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। अब इस पानी में डाल देंगे थोड़ा सा नमक और नमक डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे पानी में। अब हमें लेना है 1 कप चावल का आटा। चावल का आटा की जगह आप सूजी भी ले सकते हैं। बस चावल के आटे को अभी गर्म पानी में अच्छी तरह से मिक्स करना है और मिक्स करते हुए इसे पकाना है। इस चावल आटे को पकाना एकदम इजी है, काफ़ी जल्दी ये पक जाता है। अभी चावल का आटा अच्छी तरह से पक चुका है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। ढकने से इसमें जो भी मॉइस्चर है उससे बहुत ही अच्छा हो जाता है आटा। अब 10 मिनट हो गया था तो हमने आटे को एक बाउल में निकाल लिया है। अब आटे को इस तरह से अच्छी तरह से हाथ से मसलना है और चिकना करना है, क्योंकि चावल के आटे में गुठलियाँ बनी रहती है तो उसे तोड़ना है। अब अच्छी तरह से ये चावल आटा एकदम डो के फॉर्म में आ गया है। बस अब इसे इसी तरह से छोड़ देते हैं।
अब इस आटा से छोटे साइज़ का एक लोई बनाएंगे। बहुत बड़े साइज़ का लोई नहीं बनाना है, छोटे साइज़ का बनाना है। अब इस तरह से हाथ से चिकना कर देंगे कि लोई अच्छी तरह से गोल हो जाए। अब ये लोई बन के रेडी हो गया। अब इस लोई में थोड़ा सा गेहूं का आटा लगा के बेलेंगे। गेहूं का आटा लगाने से बेलन में बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, एकदम सॉफ्ट बनता है। हल्के हल्के हाथ से बेलेंगे क्योंकि चावल आटा रहने के कारण बेलने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगता है। बस हमने इतने बड़े साइज़ का बेल के रेडी कर लिया, ना बहुत ज़्यादा पतला किया ना बहुत ज़्यादा मोटा रखा है। अब इसे हमें कट करना है, उसके लिए एक पिज़्ज़ा कटर लेंगे। पिज़्ज़ा कटर से इस तरह से कट कर लेंगे चारों साइड से। बस हमें रेक्टेंगल के शेप में बनाना है। अब ये कट गया है पूरी अच्छी तरह से। अब हमें लेना है मूंग दाल का स्टफिंग जो हमने बना के रेडी किया था। अब स्पून से थोड़ा सा स्टफिंग को लेंगे, आधा चम्मच के करीब, और इस तरह से स्टफिंग को रख देंगे बीच में। बस अब दो साइड का कॉर्नर लेंगे इस तरह से और दोनों को एक दूसरे के ऊपर चिपका देंगे। ये चावल आटा रहने के कारण आसानी से चिपक जाता है। बस इस तरह से हल्के हाथ से प्रेस कर देंगे। अब जो चारों साइड का कॉर्नर है अब इस तरह से हाथ से प्रेस करके पैक कर देंगे। अभी इस तरह बन के रेडी हो गया एकदम सुंदर सा डिज़ाइन का। बाकी का भी हम सेम इसी तरीके से बना के रेडी कर लेंगे। अब हमने सारे को एक साथ बना के रेडी कर लिया है। अब इसे हम आज स्टीम में पकाएंगे। अब स्टीम देने के लिए एक बर्तन में पानी गर्म करेंगे और स्टैंड डाल देंगे। उसके ऊपर ये जाली वाली प्लेट रखना है। अब जो हमने सारे को बना के रखा है अब इस तरह से उसके ऊपर रख देंगे। जैसे आप भाप में कोई भी चीज़ बनाते हैं ना या फिर ढोकला बनाते हैं, बस सेम उसी प्रोसेस से बनाना है। अब इसे कवर करके 5 से 7 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 5 से 7 मिनट में ये अच्छी तरह से पक जाता है। अब 5 से 7 मिनट हो गया, अब कवर हटा लेते हैं। अब देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से पक चुका है। अब निकाल के ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। अब ये पूरा ठंडा हो गया है। आप इसी तरह से भी खा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप इसे भून लेंगे तो वो ज़्यादा स्वाद आता है। अब इसे हल्का सा भूनने के लिए एक कढ़ाई में 2 चम्मच तेल डालेंगे। अब उस तेल में आधा चम्मच सरसों, साथ में ही आधा चम्मच जीरा डालेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ 1 पीस कटी हुई हरी मिर्ची, साथ में ही 1 चम्मच किचन किंग मसाला और 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। ये दोनों पूरी तरह ऑप्शनल है, लेकिन आप ये डालेंगे तो ज़्यादा स्वाद आता है। बस अब 1 मिनट के लिए इस तरह से मसाले को भून लेंगे कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। भुन चुका है अब ये। अब जो हमने भाप में बना के रखा है अब इसे डाल देंगे इस तरह से। अब इसे तेल में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कि पूरा मसाला इसके ऊपर कोट हो जाए। ये बिल्कुल भी टूटता नहीं है, आसानी से आप मिक्स कर सकते हैं। और 1 से 2 मिनट तक ये भूनना है, बहुत ज़्यादा देर नहीं भूनना है।
अब ये अच्छी तरह से बन के रेडी हो गया। आप गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। एकदम मज़ेदार सा नाश्ता कम तेल का बन के रेडी हो गया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आप इस नाश्ते को किसी भी टाइम बना सकते हैं। ये ठंडा भी बहुत अच्छा लगता है, यहाँ तक कि आप एक दिन बाद भी खाएंगे ना तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, इतना ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। आप इसे बना के बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बच्चे एकदम शौक से खाएंगे। अब मैं आपको एक पीस कट करके दिखाती हूँ कि अंदर तक किस तरह से स्टफिंग पूरा अच्छी तरह से फैला हुआ है। एकदम सॉफ्ट बन के रेडी हो गया। आप देख सकते हैं स्टफिंग चारों साइड फैला हुआ है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।